नमस्कार मित्रों, ABHAY GYAAN PRODUCTION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हमारे धनु राशि वालों, आपने पिछले वीडियो में देखा होगा मैंने तीन तारीख से लेके तीन अप्रैल तक की एनर्जी की रीडिंग, लव रीडिंग, कैरियर की रीडिंग की हुई है। लेकिन अगले महीने की रीडिंग मैं अभी आप ही आज के लिए करूँगी, जिससे कि आपको जल्दी जानकारियाँ मिलती रहें और आप उस तरीके से अपनी सारी चीज़ों को सुचारू रूप से आगे बढ़ा सकें। तो देखिए, जैसा कि टाइटल है हमारे वीडियो का, प्यार या धोखा। तो धनु राशि वालों, रिलेशनशिप में तो बड़ी उठापटक चली आ रही है, कितना भविष्यवाणी कर दें, आपने यूट्यूब पे देखा होगा, ये सुधर जाएगा, वो सुधर जाएगा, सब सुधर जाएगा, कोई बहुत अच्छी स्थिति उसके बाद भी सभी लोगों की नहीं दिखाई दे पा रही है मुझे। तो मैं झूठा झूठा शुगर कोटिंग आपको नहीं करूँगी, जो भी मुझे सच में यहाँ पर दिखाई देगा वही मैं आपको बताने वाली हूँ। और इसके साथ साथ मैं आपके लिए अभी मैंने कुछ नियम बनाए हैं, हमेशा काम नहीं कर पा रही थी कि लव रीडिंग कंटिन्यूटी में एक या दो दिन में मैं डालती रहूँगी। तो जो लोग लव रीडिंग देखना चाहते हैं, पसंद करते हैं, वो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें। तो चलिए कार्ड को मिक्स करती हूँ और मैं आपके लिए अभी देखूँगी सबसे पहले कि आपकी लव रिलेशनशिप जो है उसमें एनर्जी आपकी कैसी रहने वाली है, आपकी पार्टनर की कैसी रहने वाली है, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, आपका कैरियर क्या होगा, हेल्थ, एंजल गाइडेंस और बहुत सारी चीज़ें जो भी मुझे दिख गई उस तरह से मैं एक यहाँ पर कार्ड निकालूंगी। तो कार्ड को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, मैं कार्ड मिक्स कर लिए हैं। मैं सबसे पहले देखने वाली हूँ जो हमारे धनु राशि वाले हैं उनकी अगले महीने की एनर्जी, यानी आपकी अप्रैल महीने में एनर्जी कैसी रहने वाली है। वैसे तीन अप्रैल तक की एनर्जी मैं पिछले वीडियो में आपको बता चुकी हूँ, आगे का देखेंगे। हे spirit guide angels, positive energy के माध्यम से बताइए कि धनु राशि वालों की अप्रैल महीने की एनर्जी लव रिलेशनशिप या रिलेशनशिप में कैसी रहने वाली है। धनु राशि वालों की एनर्जी रिलेशनशिप के लिए कैसी रहेगी? धनु राशि वालों की एनर्जी रिलेशनशिप के लिए, धनु राशि वालों की एनर्जी रिलेशनशिप के लिए, धनु राशि वालों की एनर्जी रिलेशनशिप के लिए। ईश्वर की कृपा है भोलेनाथ की कि बहुत समय बाद, काफ़ी समय बाद यहाँ पर मुझे एनर्जी दिखाई दे रही है कि आप बहुत सारी दुविधाओं से निकलते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। कैमरा थोड़ा ऊपर कर लेती हूँ कि शायद कार्ड आपको इतने क्लियर नहीं दिखाई दे रहे होंगे। तो देखिए, यहाँ पर ये कार्ड आया है हैंग मैन रिवर्स, ठीक है। तो ये हैंग मैन रिवर्स दिखाता है कि पहले आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, किसी भी मामले में जकड़े हुए थे, फंसे हुए से महसूस कर रहे थे। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप जिस पार्टनर के साथ थे उनके साथ ही आपकी जर्नी डेस्टिनी लिखी हो, ठीक है। तो आप किसी ऐसी एनर्जी से, क्योंकि हैंगमैन रिवर्स आया है तो निकलते हुए, बाहर आते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे, ठीक है। हैंगमैन रिवर्स यहाँ क्लियरिटी दे रहा है कि आप किसी ऐसी एनर्जी से बाहर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है कि थोड़ा आपको तकलीफ़ हुआ होगा, दुख हुआ होगा कि ये सब चीज़ें क्या चल रही हैं। थोड़ा कैमरा और ऊपर करती हूँ। लेकिन अभी क्या दिखाई दे रहा है कि आपने क्या सोचा है। द टेम्परेंस कार्ड दिखाता है कि आप पेशेंस रख कर बैठे हुए हैं। कोशिशें तो आपने की सब कुछ, लेकिन उसके बाद भी पेशेंस आ गया है आपके अंदर। आप एक पेशेंस के साथ बैठे हुए हैं पहले से भी, और आप में से बहुत सारे लोग हैं जिनको लग रहा है कि चीज़ों को वक्त पर छोड़ देना चाहिए, ठीक होना होगा तो होगा, नहीं तो कोई बात नहीं। अगर सब कुछ ठीक ठाक नहीं रहा तो ये जो रिवर्स का कार्ड आया दिखाता है कि मैं इस स्टक एनर्जी से निकल जाऊंगा या निकल जाऊंगी, ठीक है। या बहुत सारे लोग इसमें से निकले हुए भी दिख रहे हैं। एस ऑफ पेंटिकल, कुछ लोग अपने पार्टनर को एक बड़ा ऑफ़र देना चाहते हैं। ज़रूरी नहीं कि इसमें हर कोई बिछड़ ही गया है, कुछ लोग, लोगों का यहाँ पर यूनियन भी दिखाई दे रहा है, एक फ्रेश शुरुआत भी दिखाई दे रही। तो एस ऑफ पेंटिकल दिखाता है कि हो सकता है कि आप किसी को शादी का ऑफ़र, एंगेजमेंट का ऑफ़र या किसी और चीज़ का, या अगर आप धनु राशि में, आप अगर धनु राशि की महिला हैं तो हो सकता है कि आप अपने पार्टनर को कोई गुड न्यूज़ देने वाली हों, ठीक है। और देखिए फिर यहाँ पर आया है ace of wands. Ace of wands दिखाता है कि जो अप्रैल महीना, यानी अभी ये मार्च के लास्ट से ही लेके एक अच्छी एनर्जी दिखाई दे रही है। एस ऑफ वॉन्ड्स भी दिखाता है कि जब हम किसी स्टक एनर्जी से निकलते हैं तो एक नई शुरुआत तो होनी ही होनी होती है। पुरानी सारी बातों को छोड़कर आप एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और पॉजिटिव एनर्जी के साथ करना चाहते हैं। रीबर्थ, रीबर्थ का मतलब होता है पुनर्जन्म, यानी पिछला सब कुछ ख़त्म हो गया और आपने एक नई शुरुआत की। तो इस तरह की एनर्जी यहाँ दिखाई दे रही है। एक सोलमेट कार्ड आया है तो कोई ना कोई सपोर्टर या सोलमेट आपका साथ देते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों के पार्टनर बिछड़ गए हैं, कुछ लोगों के, देखिए सोलमेट ज़रूरी नहीं है कि वो आपका लाइफ पार्टनर हो, वो आपका प्यार हो, वो आपका दोस्त भी हो सकता है, आपके साथ का कोई भी हो सकता है, आपका चाहने वाला हो सकता है, आप ना चाहती हो अगला चाहता हो, इस तरह की चीज़ें दिखाई दे रही हैं। और देखिए धनु राशि वालों एक बात और कहूँगी, बहुत लंबे समय से एक साइकिल चली आ रही थी जिसमें आप जूझ रहे थे, फंसे हुए थे, उलझनों में महसूस कर रहे थे, जो स्टक एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही थी, द वर्ल्ड कार्ड, ठीक है। तो द वर्ल्ड कार्ड दिखाता है कि इस स्टक एनर्जी से निकल कर अभी आपकी एक साइकिल पूरी हुई है।
समय चक्र जो घूम रहा था, बहुत सारी उठापटक हो रही थी, उसमें कुछ तो स्थायित्व आता हुआ दिखाई दे रहा है, कुछ पॉजिटिव एनर्जी आपकी तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। और अगर हम इस हैंगमैन रिवर्स के नीचे का कार्ड उठाते हैं तो हैप्पी फैमिली, बहुत सारे लोग हैं, मैं सबकी बात नहीं कहूँगी, पर आप फैमिली के साथ वक्त बिताते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। और बहुत सारे लोग हैं जो शादी ब्याह, बच्चे और बहुत सारी खुशियों के बीच भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसा नहीं है कि धनु राशि का सबका समय बुरा ही चल रहा है। अभी तक तो मैं कहती थी कि हाँ ठीक है, ऐसा ऐसा जो भी आया मैंने बताया, पर हाँ असली में सच में यहाँ पर ये महीना मुझे पहले से बेहतर दिखाई देता हुआ लग रहा है। और आप बहुत सारी चीज़ों पर वर्क करने वाले हैं, आगे बढ़ने वाले हैं, स्ट्रगल करेंगे तो अच्छा तो होगा ही। अब देखिए, देखूंगी मैं कि आपके पार्टनर की एनर्जी कैसी रहेगी। ठीक है, कार्ड को मिक्स कर लेती हूँ। ये कार्ड को मैंने मिक्स कर लिया है। अब देखेंगे कि जो धनु राशि में जिनके पार्टनर हैं, आपके पार्टनर की एनर्जी आपके लिए, क्या बात है, आपके पार्टनर की एनर्जी आपके लिए, आपके पार्टनर की एनर्जी आपके लिए। देखिए कई तरह के पार्टनर यहाँ दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर की एनर्जी आपके लिए, आपके पार्टनर की एनर्जी आपके लिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने कार्ड निकाल लिया है। तो आप में से कुछ लोगों के पार्टनर जो शादी ब्याह या यूनियन या वो सब सोच रहे हैं, तो आपके जो पार्टनर हैं वो आपको सुख सुविधा, लग्जरी या आपकी और चीज़ों के प्रति आपको सब कुछ देना चाहते हैं, आपको अपनी रानी बनाकर रखना चाहते हैं या आपको अपना राजा बनाकर रखना चाहते हैं और देखना चाहते हैं कि आप सारी चीज़ों के अलावा धन के तरफ से भी मजबूत रहें, आपके जीवन में सारी चीज़ें हों, खुशियाँ देना जिसको कहते हैं। और देखिए ये कार्ड मैंने हटाया तो इसके नीचे आया है सोलमेट, तो ये आत्मा का कनेक्शन है, ठीक है, और डिवाइन भी इसमें आपको सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन कुछ लोगों के साथ मुझे दिखाई दे रहा है कि कुछ लोगों के जो पार्टनर हैं वहाँ पर धोखा दिखाई दे रहा है और कुछ लोगों के पार्टनर हर्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनको क्या लग रहा था कि वो आपको ऐसे बेवकूफ़ बनाते रहेंगे, इधर उधर कुछ बातें बनाते रहेंगे और आप जान नहीं पाएंगे। तो अभी शायद आप हैंगमैन रिवर्स कार्ड आया है, आप इन चीज़ों से निकल गए हैं। तो अब क्या हो रहा है कि उनको भी बड़ी तकलीफ़ हो रही है कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे हो गया, ठीक है। तो आपके पार्टनर भी बड़े प्रैक्टिकल, तो खुद उन्होंने ऐसी चीज़ें की, अब अब आप जब प्रैक्टिकल हो गए हैं, अब आप ऐसी बातें करने लग गए हैं तो उन्हें बड़ा अजीब लग रहा है। उनको लग रहा है कि आप थर्ड पार्टी में आ गए हैं, ठीक है, आप थर्ड पार्टी के साथ मूव कर चुके हैं, तो उनको इस बात का थोड़ा डर लग रहा है। टेम्परेंस कार्ड दिखाता है कि वो भी पेशेंस रख कर बैठे हुए हैं कि जो होगा देखा जाएगा, ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं कि ठीक है, और बाद में शायद सब चीज़ें ठीक हो जाएँ, तो एक पेशेंस उन्होंने रखा हुआ है। लेकिन ये उन लोगों के लिए है जो सच में प्यार करते हैं, ऐसे नहीं कि जो यहाँ पर धोखे वगैरह का कार्ड यहाँ दिखाई दे रहा है वो नहीं, ठीक है। उनको क्या लग रहा है आपके पार्टनर में से कुछ लोगों को कि अरे आपने धोखा दे दिया है, लेकिन भाई आप सही से पेश नहीं आ रहे, कोई कब तक बैठा रहेगा, कोई कब तक आपके पीछे भागता रहेगा और आप उनकी रिस्पेक्ट भी नहीं करेंगे, आप समझेंगे भी नहीं, आप किसी भी हालत में उसे अकेला छोड़ देंगे। देखिए कुछ पार्टनर ऐसे हैं जैसे मैंने कहा जिन जो शादी वादी करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, गठबंधन करना चाहते हैं, जैसे कि ये यूनियन जिसका शादी का मामला चल रहा है वो प्यार से आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। धनु राशि में बहुत सारे लगभग ट्वेंटी परसेंट लोगों की मुझे शादी ब्याह की भी संभावनाएं दिखाई दे रही हैं, क्योंकि गुरु सुख भाव में है तो कुछ ना कुछ अच्छी तरक्की जीवन में देते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब मैं देखूंगी कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है। ओह क्या बात है, शादी। देखिए तीन तरह की एनर्जी दिखाई दे रही है, कार्ड दो अपने आप निकल आए तो मैं क्या बताऊं, ठीक है। द हायरोफेंट कार्ड ये दिखा रहा है कि शादी के लिए आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, नेक्स्ट एक्शन उनका ये होगा। कुछ लोगों के जो पार्टनर हैं वो ब्लॉक करते दिखाई दे रहे हैं, या आपने ब्लॉक कर दिया है तो उनको लग रहा है कि भाई ये तो बाउंड्री लाइन बना ली गई है, अब क्या किया जाए, ठीक है। एक बाउंड्री क्रिएट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जस्टिस कार्ड भी शादी को ही दिखाता है, तो आप जो आपके पार्टनर हैं वो आपका अच्छा सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, बेहतर सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और तो ये देखिए आपके पार्टनर की एनर्जी बताई मैंने कि जैसा आ, कुछ लोगों की एनर्जी छोड़कर और लगभग पार्टनर की एनर्जी मुझे ठीक ही दिखाई दे रही हैं। अब हम देखेंगे आपकी सेहत कैसी रहने वाली है इस पूरे महीने में। आपकी सेहत कैसी रहेगी, आपकी सेहत कैसी रहेगी। तो देखिए सेहत के मामले में कोई समस्याएं नहीं दिखाई दे रही हैं ज़्यादा, थोड़ी दिक्कतें थीं लेकिन आप उससे उबर कर सेलिब्रेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जहाँ देखिए वहाँ सेलिब्रेशन दिख रहा है, कुछ ना कुछ तो बेहतर पॉजिटिव आ रहा है धनु राशि वालों आपकी लाइफ में। हेल्थ के मामले में भी आप एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। होता नहीं है कि आप काम को एक तरफ डिवाइड करेंगे, वर्कआउट को एक तरफ डिवाइड करेंगे, अपने खाने पीने अपनी चीज़ों के बारे में सोचते हुए सेल्फ लव में दिखाई दे रहे हैं। देखिए डिवाइन का भी सपोर्ट है, तो ये सेल्फ लव में बने रहिए। और चलिए अब हम देखेंगे आर्थिक स्थिति के मामले में, धन के मामले में आपका ये महीना कैसा जाएगा। धन के मामले में आपका महीना अप्रैल महीना कैसा जाएगा। धन के मामले में देखिए धन का मतलब चंद्रमा भी होता है, यहाँ चंद्रमा थोड़ा उदास दिख रहा है। धन के मामले में अप्रैल महीना कैसा जाएगा, मैं सबके लिए नहीं कहूँगी कि एक जैसी एनर्जी है, करोड़ों धनु राशि के लोग हैं। तो देखिए ये महीने में कुछ ना कुछ उतार चढ़ाव ट्रांसफॉर्मेशन तो दिखाई दे ही रहा है। देखिए कुछ परेशानियां थोड़ी दिखाई दे रही हैं और ये मार्च से ही थोड़ी बहुत दिख रही हैं। उसके अलावा देखिए यहाँ पर क्या है, आप मेहनत करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आप पैसे जोड़ना चाहते हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। तो अगर आप संघर्ष करते रहेंगे तो उतनी बड़ी समस्याएँ तो नहीं आने वाली। इस महीने संघर्ष करते दिखाई दे रहे हैं। कोई अच्छा बड़ा काम भी आपका हो सकता है, पैसे वाला, पैसे बन सकते हैं। पुराने समय में अगर कुछ दिक्कतें आई, सब कुछ बिगड़ा हुआ था तो रिकन्सिलेशन दिखाई दे रहा था। स्टार कार्ड दिखाता है कि आप जो मेहनत कर रहे हैं उसका फल आपको मिलेगा, पैसों का इंतजाम हो जाएगा, काम आपके बन जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। लेकिन मानसिक तौर पर आप थोड़ा पैसे को लेकर परेशान मुझे दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है कि आपने कुछ कर्ज लिया हो या दिया हो तो वापस नहीं आ रहा है, या आपको चाहिए वो चीज़ें नहीं हो पा रही, कुछ थोड़े बहुत अड़ंगे दिख रहे हैं जिसकी वजह से आप मानसिक तौर पर थोड़ा उदास निराश दिख रहे हैं। आप किसी की बातें सुनना नहीं चाहते और किसी ने कुछ आपको कह दिया मनी मैटर को लेकर, थोड़ा आपको बुरा लग सकता है, कुछ समस्याएं रह सकती हैं। लेकिन कुल मिलाकर अगर देखें तो देखिए रात रात भर आप जागते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं, कुछ कुछ सोच विचार आपके मन में चल रहे हैं, थोड़ी निगेटिविटी है उसको अपने मन से हटा दीजिए, मैनिफेस्ट करिए कि आपका सब कुछ बेहतर हो। और यहाँ पर विक्ट्री कार्ड आया है तो फाइनली जाके सब कुछ ठीक दिखाई दे रहा है। एकदम मैं नहीं कहूँगी हंड्रेड परसेंट अच्छा, कुछ सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तो ठीक ही एनर्जी है। अब आगे देखेंगे कि आपका कैरियर और काम कैसा रहेगा। कैरियर और काम धनु राशि वालों का कैसा रहेगा? कैरियर और काम धनु राशि वालों का कैसा रहेगा? कैरियर और काम धनु राशि वालों का, कैरियर और काम धनु राशि वालों का कैसा रहेगा? देखिए, आप बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच करके सिर्फ अपने बारे में सोचकर आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। काम इस महीने बेहतर दिखाई दे रहा है, मेहनत करते दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि देखिए, मैंने खुद ही डेडिकेशन किया कि मैं हर बार कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जा रही, कहीं ट्रैवलिंग कर रही हूँ, कहीं कुछ कर रही हूँ, मैं वीडियोस नहीं बना पा रही थी। लेकिन अब मैंने खुद से प्रॉमिस किया है कि मैं मेहनत करूँगी, काम करूँगी, आप लोगों से संपर्क में रहूँगी, राशिफल के साथ साथ लव रीडिंग भी बनाने की कोशिश करूँगी, जानकारियाँ देने की कोशिश करूँगी। तो मैंने वो शुरुआत कर दी है। तो ऐसी कोई पॉजिटिव एनर्जी जो जितने धनु राशि वालों हैं उनके आसपास मुझे दिखाई दे रही है, कुछ पॉजिटिविटी आ रही है। आप एक साथ दो काम करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, डिवाइड डिवाइड करके आप बैलेंस बनाने की कोशिश में लगे हैं। लोगों से मिलना जुलना, मीटिंग्स, आगे बढ़ना, चीज़ें हो सकती हैं, विचार विमर्श हो सकते हैं। और साथ साथ क्वीन ऑफ पेंटिकल है, तो जो मनी मैटर की समस्याएं या काम का मामला है वहाँ पर आपके चारों तरफ सब चीज़ें दिख रही हैं। आप जुटा लेंगे, कर लेंगे, क्योंकि आप काबिल हैं और आप प्रोग्रेस करके आगे बढ़ते हुए काम में दिखाई दे रहे हैं। बस इन दिनों थोड़ा सा स्ट्रेट सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हैं। और सोचना भी चाहिए, चाहे आपकी हेल्थ हो, चाहे आपका जीवन हो, चाहे प्यार हो, चाहे सब कुछ हो। यहाँ देखिए, आपको सीधे सोचना ही चाहिए। आप एक बैलेंसिंग पर्सनालिटी हैं, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, तो आपके अंदर एक ग्रोथ करने वाली क्षमता है। सब कुछ बिगड़ जाए, कुछ भी गड़बड़ हो जाए, सब कुछ हो जाए, लेकिन अगर आपके ऊपर जिम्मेदारी दी जाएगी तो आप उसे भरपूर तरह से निभाने वाले पर्सन हैं। और धनु राशि की जो महिलाएं होती हैं उनके लिए कहूँगी कि आप घर बाहर या कहीं किसी भी क्षेत्र में ग्रो करने वाली पर्सनालिटी होती हैं। यहाँ पर देखिए एक महिला दिखाई दे रही है, तो अगर कोई यहाँ पर देख रही हैं जो कि महिला हो तो आप अपने जीवन में स्थायित्व लाती हुई दिखाई दे रही हैं, अच्छा करते हुए दिखाई दे रही हैं। ये देखिए एक हैप्पी फैमिली का कार्ड आया है, तो काम काज को लेकर सब कुछ अच्छा होगा, बेहतरी होगी। और ये टेन ऑफ कप यानी कि विश, जो आपकी विशेज़ हैं वो कहीं ना कहीं पूरी तो होंगी। अब देखिए बहुत बड़ी समस्या कुछ लोगों के लाइफ में चल रही थी, जैसे कि जिन लोग का डिवोर्स वगैरह का मैटर चल रहा है, तो जिन लोग का लीगल मामला चल रहा है उनके लिए मैं यहाँ पर कार्ड निकालूंगी। लीगल मामला चल रहा है उनके लिए कार्ड निकालूंगी, लीगल मामला चल रहा है उनके लिए मैं कार्ड निकालूंगी। देखिए अगर कोई लीगल मैटर चल भी रहा है तो वहाँ पर मुझे अलगाव की स्थिति अभी भी नहीं दिखाई दे रही। पता नहीं क्यों डिवाइन आप लोगों को साथ ही रखना चाहते हैं, ये रिश्ता टूटता हुआ मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। आप अभी भी जिम्मेदारियां निभाते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ कुछ देखिए निगेटिविटी है, प्रॉब्लम्स है, फिर भी जिम्मेदारियां हैं, बड़ी जिम्मेदारियां हैं, निभाना ही है। आ, कुछ प्लान्स किए हैं आपने अपने जीवन को लेकर और आप कुछ पता लगाते करते दिखाई दे रहे हैं। अभी भाई प्रोसेस कहते हैं ना, प्रोसेस चल रहा है इस समय, इस महीने में कोई निर्णय नहीं मुझे दिखाई दे पा रहा है। अभी तो आप अलग होते मुझे नहीं दिख पा रहे हैं। चलिए, आप में से कुछ लोग अगर सरकारी जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं तो मैं उनके लिए एक कार्ड निकालूंगी। देखिए जजमेंट कार्ड आया। अभी काफ़ी समय से आप कोशिश कर रहे हैं, अंधेरा छाया हुआ था। जैसा मैंने कहा कि पॉजिटिव एनर्जी अब आ रही है, समय लगना है, सब कुछ है, लेकिन पेज ऑफ कप एक गिफ्ट आपकी। तो आप धनु राशि के हैं और अगर आपने हिम्मत नहीं छोड़ी है और आप मेहनत करते हुए लगे हैं तो कुछ ऑफर आपकी तरफ दिखाई दे रहा है। जजमेंट कार्ड दिखाता है अंधेरों से निकलकर अब एक अच्छा समय आने की तरफ आप आगे बढ़ते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। देखिए एंजल गाइडेंस देखूंगी, रिलेशनशिप के मामले में एंजल आपको क्या गाइड कर रहे हैं, रिलेशनशिप के मामले में एंजल आपको क्या गाइड कर रहे हैं, रिलेशनशिप के मामले में एंजल आपको क्या गाइड कर रहे हैं। देखिए अगर आपने महसूस किया है कि आपके साथ धोखा हुआ है, कोई यहाँ से मूव कर गया है या आपने मूव कर लिया है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं वो पर्सन आपके साथ कुछ छुपा रहा था, कुछ चीटिंग कर रहा था, कुछ धोखा हो रहा था, इसलिए आ गया है यहाँ पर टावर मूवमेंट। तो साफ साफ एनर्जी बिल्कुल ऐसी ही दिखाई दे रही, धोखा, cheating, tower movement, move on. तो देखिए कैसी कैसी एनर्जी है। अगर तो कोई चीज़ जा रही है तो जैसा मैंने पहले भी कहा था कि हैंगमैन रिवर्स आया है, उस एनर्जी से आपको निकल ही जाना चाहिए। और कुछ लोगों के समझाने बुझाने की बातें हैं तो डिवाइन भी यहाँ पर कह रहे हैं अगर ऐसा मामला चल रहा है तो इन चीज़ों से आप मूव कर लें। डिवाइन की तरफ से एक और एक दो को कार्ड और निकालूंगी कि और क्या गाइडेंस दे रहे हैं कि आगे आपको क्या करना चाहिए। देखिए हैंगमैन रिवर्स फिर से आ गया। देखिए डिवाइन कह रहे हैं कि आप जिस चीज़ के पीछे पड़े हैं अगर वो नहीं हो पा रहा है तो उसको त्याग दीजिए, यहाँ पर कुछ ठीक नहीं हो सकता। अगर अगला आपकी चीज़ें नहीं सुन रहा है, नहीं समझना चाह रहा है, इग्नोर कर रहा है, तो जाने दीजिए, भाड़ में जाए, ठीक है।
और ये है द हैंगमैन रिवर्स, यानी कि इस स्टक एनर्जी से आप बाहर आइए और ऐसे क्वीन ऑफ पेंटिकल की तरह ग्रो कीजिए, शाइन कीजिए, आगे बढ़िए, क्रिएटिविटी लाइए अपने चारों तरफ, पैसे लाइए, सब चीज़ लाइए, अपने लिए करिए कुछ, ठीक है। तो धनु राशि वालों, इस तरह की अच्छी एनर्जी दिखाई दे रही है। लास्ट में आपके लिए यस और नो का कार्ड भी निकालूंगी, लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप में से कोई अपनी personal reading karvana चाहता है, कोई दुविधा है, कुछ भी समझ में आपके नहीं आ रहा है, आप लगातार पीछे पड़े हैं, कुछ भी नहीं बन पा रहा है, टावर मूवमेंट आ रहा है, आप इससे निकलना चाहते हैं, आपने धोखा खाया या कोई समस्या है अगर आपके साथ, तो आप मेरा नंबर नोट कर लें। एकदम फ्री में नहीं होता है, कुछ फीस लेती हूँ मैं, तो कुंडली विश्लेषण भी करती हूँ। साथ साथ अगर आपकी शादी ब्याह के लिए कुंडली मिलान करवाना है, कोई और जानकारी लेनी है, कोई स्टोन पहनना है, या आप यहाँ पर टैरोट कार्ड से अपनी लव रीडिंग, रिलेशनशिप की रीडिंग या काम की रीडिंग करवाना चाहते हैं, तो मेरा व्हाट्सअप नंबर नोट कर लीजिए। व्हाट्सअप कॉल, व्हाट्सअप मैसेज आप कर सकते हैं। तो आप चाहते हैं कि ज़िंदगी में धोखा ना खाएं और सही सुगम रास्ते से आगे बढ़ सकें, तो गाइडेंस के लिए रीडिंग करवा सकते हैं। जैसे मैंने आपको नंबर नोट करवाया, nine three two three one three double five double one. Direct call मत कीजिए, व्हाट्सअप कॉल कीजिए और आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं जो भी समस्या है उसके लिए, ठीक है। तो चलिए अब बची है आपकी रीडिंग यस और नो की। और अगर आपसे वीडियो रेजोनेट हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। कुछ कार्ड मेरे उछल उछल कर गिर गए हैं, जैसे कि धनु राशि वालों की ज़िंदगी चल रही है, तो मैं एक बार उठा लेती हूँ ज़रा। तो लास्ट में बचा है आपका यस और नो का कार्ड। तो आप जिस भी डिवाइन को मानते हैं, जिस भी ईश्वर की आराधना करते हैं, उनकी एनर्जी को अपने मन में लाइए, ध्यान कीजिए। और कोई सवाल अगर इस रीडिंग में कहीं बाकी रह गया हो, वो अपने मन में दोहरा सकते हैं। मैं कार्ड निकालूंगी यस और नो के लिए। स्पिरिट गाइडेंस, पॉजिटिव एनर्जी के माध्यम से गाइडेंस दीजिए। देखिए यस का कार्ड आया है, दोनों ही कार्ड अच्छे हैं। बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी भी अच्छी आई है और द चैरियोट कार्ड भी दिखाता है, एक्शन को दिखाता है, हैप्पीनेस को दिखा रहा है, खुशियों को दिखा रहा है। तो एक पॉजिटिव कार्ड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो देखिए, जैसा मैंने कहा कि अगर आपको अपनी personal reading karvana है तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। अगर वीडियो रेजोनेट हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और जाइए मत, आपको कुछ समझाना चाहती हूँ मैं। देखिए धनु राशि वालों, एक लंबा दौर बीता है जिसमें आपने बहुत अधिक संघर्ष किया है। तो कुछ बातें आपसे कहना चाहूँगी जो कि मन में आ रही हैं। आ, मैं भी धनु राशि में हूँ तो शायद, शायद मैंने भी सेम ही स्ट्रगल किया है, चाहे रिलेशनशिप हो, चाहे काम हो या कहीं पर। कुछ लोगों ने अपनी अर्थव्यवस्था के मामले में बहुत घाटा उठाया है, किसी किसी ने अपने रिलेशनशिप के मामले में बहुत घाटा उठाया है। लेकिन मैं कहूँगी कि देखिए क्या होता है, 2014 से या 15 से लगभग साढ़े सात ही चल रही थी, तो आपको लगा कि साढ़े सात ही किसी तरह निकल जाए निकल जाए। जब मिड में आई 2018 से लेके 19, 20, 21, इतना स्ट्रगल किया आपने, उसके बाद आप इस एनर्जी से बाहर आए। आप बाहर आए, आपने उम्मीद की तो फिर ढैया आ गई, ढैया से आप इसी तरह से निकले। तो अब जो एक समय आया है उसमें आप में से बहुत सारे लोग आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं? दिक्कत ये हो रही कि आपने पिछली एनर्जी को चिपका रखा है अपने साथ, ठीक है। बहुत बार हम बचपन से लेकर अभी तक की बहुत सारी एनर्जी को रिलीज़ नहीं कर पाते हैं और इसीलिए सेम जो पैटर्न है वो रिपीट होता रहता है आपकी लाइफ में। जो हो चुका है वही फिर होता है। तो आप सोचते हैं भाई साढ़े सात ही चली गई, सब कुछ चला गया, ज्योतिषी कह रहे हैं ग्रह नक्षत्र बदल गया, फिर ऐसा क्यों हो रहा है? या तो फिर आपकी अपनी कुंडली में कोई दोष है जिसकी वजह से आपके जीवन में ऐसी समस्याएँ हो रही हैं। नहीं तो कारण ये है कि अगर आप एनर्जी वर्क कर पाते हैं तो बहुत कुछ सुधर सकता है। मैंने भी अपने पे वर्क किया है, मैं भी बहुत सारी परेशानियों में रही हूँ, लेकिन आजकल मैं बहुत पॉजिटिव महसूस कर रही हूँ और वैसे ही धनुराशि के कार्ड भी आए हैं कि आगे पॉजिटिविटी, रीबर्थ, ठीक है, या एक फ्रेश शुरुआत दिखाई दे रही है, तो आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, थोड़ा ध्यान में जाइए और आप प्रार्थना कीजिए कि हे ईश्वर, किसी भी जन्म से लेकर अभी तक अगर मैंने कभी किसी को कष्ट दिया है तो मैं उनसे बारंबार क्षमा चाहता हूँ। मैं अपने पितरों से बारंबार क्षमा चाहता हूँ। हमारे पितरों ने अगर किन्हीं आत्माओं को कष्ट दिया है तो मैं उनसे बारंबार, जितने भी जीव जंतु वनस्पति और तत्व हैं, अगर किसी, किसी भी तरह कोई गलती हुई है, कहीं हमने अग्नि के साथ बुरा किया है, मैंने कहीं पानी को ज़्यादा वेस्ट किया है। अगर आप पानी वेस्ट ज़्यादा करते हैं तो उसका मतलब आपका मन यानी आपका जो चंद्रमा है वो कमज़ोर हो जाएगा, ठीक है। आपने अपनी अग्नि को वेस्ट किया है तो आपके अंदर का पौरुष, आपके अंदर की एनर्जी धूमिल हो जाएगी, ठीक है। आपने अर्थ की रिस्पेक्ट नहीं की है तो कहीं ना कहीं आपका मूलाधार चक्र गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। आपने वायु तत्व या ईश्वर से कनेक्शन सही से नहीं बनाया है, वहाँ पर कुछ गलतियाँ की हैं तो फिर आपका सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं सब कुछ आपको लग रहा है कि आप ठीक कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आप नहीं कर रहे होते हैं। तो आप ये प्रेयर कर सकते हैं कि जितने भी तत्व हैं मैं उनसे भी बारंबार क्षमा चाहता हूँ। इस एनर्जी को आप रिलीज़ करेंगे और आप कहेंगे कि अगर कभी किसी ने किसी भी जन्म से लेके अभी तक या बचपन से लेके अभी तक मुझे कष्ट दिया है तो मैं उनको भी क्षमा करता हूँ, क्षमा करता हूँ, क्षमा करता हूँ। इस एनर्जी को रिलीज़ करिए। और अगर किसी से आप जुड़े हुए हैं, उस कनेक्शन को आप तोड़ नहीं पा रहे हैं, तो ध्यान में बैठिए और ऐसा महसूस कीजिए कि एक कॉर्ड आपके सीने से दूसरे आपके पर्सन के सीने में जो जुड़ा हुआ है, कुछ जुड़ा हुआ आप अनुभव करते हैं। महसूस कीजिए कि एक कैंची आई और आपने उसको बीच में से काट दिया। ऐसे आप रोज करते रहेंगे तो ये कॉर्ड कटिंग हो जाएगी।
फिर आप उस पर्सन से दूरी बना पाएंगे। नहीं तो बहुत बार होता है कि अगला पर्सन आपको बहुत परेशान कर रहा है, कहते हैं नार्सिसिस्ट होना, राक्षस की तरह होना, साइको की तरह होना, परेशान करना, लेकिन आप उससे अलग नहीं हो पा रहे हैं, तो आपको कॉर्ड कटिंग करनी चाहिए। अलग से मैं कॉर्ड कटिंग को लेकर एक वीडियो बनाऊंगी, तत्वों को लेकर एक वीडियो बनाऊंगी, लेकिन अभी जो धनु राशि वालों मैं आपको समझाना चाहती हूँ, जैसा मैं हमेशा ही कहती आई हूँ, पुरानी एनर्जी को रिलीज़ करिए, एक फ्रेश एनर्जी बहुत दिनों बाद मुझे धनु राशि में दिखाई दी है। आगे बढ़िए, रीबर्थ का कार्ड आया है, मूव करिए, ठीक है, एक्शन लीजिए अपने जीवन में कुछ करने के लिए, पॉजिटिविटी के लिए। और ज़रूरी नहीं है कि नहीं होगा, अगर आप मैनिफेस्ट करेंगे, सोचेंगे तो सब कुछ बेहतर आपके जीवन में होने वाला है। जो नहीं सही हो रहा है उसे छोड़ दीजिए, बहुत लंबा खींच चुके हैं आप, मूव करिए वहाँ से, ठीक है। तो बहुत सारी शुभकामनाएं हैं आपके लिए। देखिए कल होली है, मैंने कहा होली के एक दिन पहले अगर आपको मैं वीडियो भेज दूँ तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। बहुत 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 शुभकामनाएं। और जो एक नई शुरुआत है, अप्रैल आएगा तब आएगा, लेकिन अभी से होली से ही मैं आपके लिए शुभकामनाएं देती हूँ कि बहुत सारे रंग जो आपने खो दिए हैं उन्हें दोबारा से समेटिए, अपने जीवन में लाइए और भरपूर रंग से भर लीजिए अपनी दुनिया को। और रंग कभी भी बाहर से नहीं लाए जाते, रंग आपके अपने अंदर ही होते हैं, जो इतने दिन के संघर्षों में आपने उसको दबा दिया, खो दिया, अपना सब कुछ होता ना पुनर्जन्म, वापस लाइए, नए जीवन की शुरुआत करिए। प्यार व्यार धोखा सब एक तरफ, मैं प्यार और धोखा रीडिंग ज़रूर करती हूँ, लेकिन मैं कहूँगी सब एक तरफ, आपका अपना सेल्फ लव, आपकी पर्सनालिटी, आपका अपना सुख, अपना सब कुछ एक तरफ। जो चीज़ आपको परेशान करे वहाँ से निकल लीजिए और आगे बढ़िए। हाँ, बहुत बार ऐसा होगा कि आप अकेला महसूस करेंगे तो सीधे देखिए सामने शिव जी हैं, कृष्ण भगवान हैं और ये हमारे गणपति बप्पा सामने बैठे। ईश्वर की एनर्जी को अपने अंदर भर लें। आध्यात्म की एनर्जी बहुत बड़ी है। और मैं आपको बताऊं कि एक बात और शेयर करना चाहूँगी कि मैं एक आध्यात्मिक गुरु हूँ, ठीक है, लेकिन सबकी अपनी पर्सनल लाइफ होती है। इंस्टा पर मैंने एक पुराना गाना था, ठीक है, उस पर मैंने मधुबाला का सॉन्ग, उस पर मैंने खूब उछल कूद करके बड़ा मस्त डांस किया। तो किसी ने इस चैनल से जाकर वहाँ पर क्या लिखा कि वहाँ अध्यात्म का ढकोसला कर रही हैं और यहाँ देखिए नाच रही हैं। आपको पता भी है कि अध्यात्म का मतलब क्या होता है? पहले आप जाकर समझें, ईश्वर ने आपको खुश रहने के लिए बनाया है और एक आध्यात्मिक गुरु के साथ साथ मैं एक कलाकार हूँ। चाहे नृत्य हो, चाहे एक्टिंग हो, चाहे डायरेक्शन हो, चाहे कैमरा हो या कुछ भी हो, आप जानते हैं, आप लोग काफ़ी लोग जानते हैं कि मेरे दूसरे चैनल भी हैं, मैं क्रिएटिव पर्सन हूँ, मैं काम करती रहती हूँ और ये सब एक माध्यम है।
अपने एक्सप्रेशन को बाहर लाने का। तो आप लोग भी कभी किसी के कहे में ना आए कि आप क्या हैं। कोई लबादा अपने ऊपर ओढ़कर बिल्कुल भी मत रखिए। फ्री होकर मन को स्वतंत्र रखकर अपने जीवन को जिएं, खुश रहें, प्रसन्न रहें। भोलेनाथ का आशीर्वाद आप पर बना रहे। तो चलिए जाते जाते कहूँगी, हैप्पी होली। आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारे रंगों से भरपूर हो आपका जीवन। मेरे साथ कहिए, गणपति बप्पा की जय हो, भोलेनाथ की जय हो, शक्ति माता की जय हो। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत।